So hello and welcome back everyone to the another video of National Income Accounting and Related Concepts. CSEET students के लिए है ये economics chapter 2 part 2 होगा ये। तो जो भी बच्चे यहाँ पर टपक चुके हैं उनके लिए बेटा सबसे पहले पार्ट 1 करके आओ, उसके बाद पार्ट 2 हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं, ठीक है। ओके, सबसे पहला टॉपिक क्या होगा सर आज का? आज का सबसे पहला टॉपिक होगा इनकम मेथड। अपन लोग ना दो मेथड पहले से देख चुके हैं कि national income जो है, टॉपिक क्या अभी था? टॉपिक ये है कि सर national income जो है ना वो कैलकुलेट करना होता है। ओके, और ये कैलकुलेट करने के लिए अपने को कितना मेथड हम लोग सीख चुके हैं सर? तीन मेथड था, तीन मेथड से दो मेथड हम लोग सीख चुके हैं, अभी तीसरा वाला मेथड चालू होने वाला है। अच्छा, वो मेथड कौन सा कौन सा था एक बार नाम बताओ सर। पहला था प्रोडक्शन मेथड, दूसरा था एक्सपेंडिचर मेथड और तीसरा है इनकम मेथड। अच्छा भाई, तो इनकम मेथड है क्या? हाँ जी, इनकम मेथड है। तो आज जो हम लोग हैं इनकम मेथड हम लोग गो थ्रू करने वाले हैं, इनकम मेथड कैसे कैलकुलेट किया जाता है। सबसे पहले मैं एक बार आपको स्टार्टिंग से लेके इधर तक प्रोडक्शन तक मैं आपको अच्छे से एक बार रीड करने वाला हूं, सो that आप लोगों को भी इंटरप्रिटेशन करना आ जाए, क्योंकि आज नहीं तो कल आपको भी तो इंटरप्रेट करना है ना खुद ब खुद सीएस बनने के बाद। तो that's why सबसे पहले income approach is another alternative way of computing national income. हाँ जी भैया, ये जो national income है ना वो हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं through income method. It's one of the alternative way. और दूसरा वे क्या है सर? दूसरा वे है प्रोडक्शन वे और एक है क्या, expenditure way, isn't it? Production method and expenditure method. Now देखो, this method seeks to measure national income at the phase of distribution. In the production process of an economy, the factors of production are engaged by the enterprises. Factors, और सुनो अच्छे से देखो ये क्या बताया यहाँ पे, factors of production are engaged by the enterprises. अभी ये factors of production क्या होता है? Factors of production का मतलब होता है कि production करने के लिए जो जो important चीज है, जो जो important factors है, दरकारी चीज है, वो होता है factors of production. समझ में आ रहा है? जिसके वजह से अगर वो ना रहे तो प्रोडक्शन हो ही नहीं पाएगा, अगर वो ना रहे तो प्रोडक्शन हो ही नहीं पाएगा। समझ में आ रहा है? आ जाओ। They are paid money income for their participation in the production. The payment received by the factors and paid by the enterprises are, तो ये कौन सा कौन सा फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है देखो अच्छे से, wages, rent, interest and profit. Wages, rent, interest and profit, factors of production. अच्छा, मैं आपको समझा दूंगा ये, पहले ये कंप्लीट करते हैं। National income thus may be defined as the sum of wages, rent, interest and profit received or occurred to the factors of production in lieu of their services in the production of goods. Briefly, national income is the sum of all the wages, income, rent, interest and profit paid to the four factors of production. अभी आ जाओ, आपको मैं एक चीज समझाता हूं।
अपने को ना कोई भी चीज प्रोड्यूस करने के लिए, क्या करने के लिए, प्रोड्यूस, ओके, कोई भी चीज अगर अपने को प्रोड्यूस करना है ना तो उसमें खर्चा लगता है सर, उसमें क्या लगता है, खर्चा लगता है। अगर मैं आपको बोलूं कि आज जाके बेटा चिंटू बेटा आज जाके एक बिजनेस खोल लो, आप बोलोगे सर बिजनेस तो खोल लेंगे सर, लेकिन उसका जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है वो तो मेरे पास है नहीं सर, वो कैसे हम लोग बिजनेस खोले। तो मैंने उसको पूछा कि तुमको चाहिए क्या क्या, तुमने बताया सर सबसे पहले तो एक दुकान चाहिए, एक दुकान चाहिए, ठीक है, एक दुकान चाहिए अपने को जिसमें मैं बैठ के वो बिजनेस कर सकूं, ठीक है। एक क्या चाहिए, दुकान चाहिए। दूसरा क्या चाहिए सर, दूसरा मैंने पूछा कि दूसरा क्या चाहिए चिंटू, दूसरा उसको चाहिए होगा लेबर्स, उसको क्या चाहिए होगा, लेबर्स, जिसके साथ वो काम करेगा, ओके, या फिर जिससे वो काम करवाएगा, ओके, उसको लेबर्स चाहिए। अगर उसके पास लेबर्स नहीं है, अगर उसके पास कोई स्टफ नहीं है, तो दुकान में बैठ के वो अकेला कैसे बिजनेस चलाएगा, है कि नहीं? तो उसको चाहिए लेबर्स, ठीक है चिंटू मैं समझ गया। और तीसरा क्या चाहिए सर, पैसा चाहिए सर, मनी चाहिए इन्वेस्टमेंट के लिए सर, कंप्यूटर खरीदना है सर, उसके बाद जेरोक्स मशीन खरीदना है सर, ये खरीदना है वो खरीदना है, जो भी बिजनेस है उसके लिए सर मनी चाहिए, सर मनी चाहिए, तो पैसा तो चाहिए सर, मुझको ना लोन पे पैसा चाहिए सर, ठीक है, मुझको लोन पे पैसा चाहिए, ओके ओके मैं दे दूंगा तुझको, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ओके। तो तेरे को प्रोडक्शन करने में, अगर तू कोई भी चीज प्रोडक्शन तुझको प्रोड्यूस करना है तो क्या क्या चाहिए, एक चाहिए रेंट पे दुकान चाहिए, उसके बाद लेबर चाहिए, उसके बाद तुमको मनी चाहिए, है कि नहीं? और ये सब अगर तुमको मिल जाए तो तुमको क्या मिलेगा, अगर तुमको ये सब मिल जाए तो आप मेहनत करके क्या कमाओगे, प्रॉफिट। प्रॉफिट कमाने वाले हो? हाँ जी सर प्रॉफिट कमाने वाले। तो अगर प्रॉफिट नहीं मिला तो आप प्रोड्यूस नहीं करोगे? नहीं सर, अगर प्रॉफिट नहीं मिला ना तो मैं प्रोड्यूस नहीं करूंगा। इसका मतलब यह है कि profit one of the most important factor of production है। हाँ सर, आपको पता नहीं है क्या सर, अगर प्रॉफिट नहीं है ना तो हम लोग प्रोडक्शन करेंगे ही नहीं, हम लोग प्रोडक्शन क्यों करेंगे सर? तो profit is one of the most important factor of production. अच्छा, तुमको प्रोडक्शन करने के लिए उसका मतलब चाहिए एक घर पे रेंट चाहिए, मतलब एक दुकान चाहिए जो रेंट पे हो, उसके बाद लेबर चाहिए, उसके बाद मनी चाहिए जिससे तुम इन्वेस्टमेंट कर पाओ, और उसके बाद क्या चाहिए, प्रॉफिट भी चाहिए तुमको। चिंटू ने बोला हाँ सर चाहिए। तो बेटा समझो एक चीज, इनकम मेथड, हम लोग national income कैसे कैलकुलेट करते हैं, national income कैसे कैलकुलेट करते हैं? प्रोडक्शन करने के टाइम में ना, प्रोडक्शन, कोई भी प्रोडक्शन करने के टाइम में जो खर्चा होता है अपना, प्रोडक्शन करने के टाइम में जो खर्चा होता है अपना, जो क्या होता है, खर्चा होता है, वो हम लोग इनकम मेथड में हम लोग कैलकुलेट करेंगे। सर अगर खर्चा होगा तो हम लोग कैलकुलेट कैसे करेंगे सर, इनकम मेथड में खर्चा कैसे कैलकुलेट करेंगे सर? बेटा तुम्हारा तो खर्चा हो रहा है, लेकिन जो पब्लिक को पैसा मिल रहा है वो तो उनका इनकम है ना, वो तो इनकम है ना।
तो उस नजरिए से समझो। अभी प्रोडक्शन के लिए क्या क्या चाहिए? रेंट पे चाहिए दुकान, लेबर चाहिए, मनी चाहिए। तो जो आप रेंट पे करते हो ना, रेंट सिंपल है, सुनो, इनकम मेथड कैसे कैलकुलेट करोगे आप? बिजनेस करने के लिए जो रेंट आप लोग पे करोगे, लेबर्स को क्या दोगे? सैलरी या वेजेस? लेबर्स को हमेशा वेजेस मिलता है, सैलरी नहीं मिलता, सैलरी एम्प्लॉयज को मिलता है। तो लेबर्स को अपने वेजेस पे करना है, और मनी जो आपने लिया है ना उसका इंटरेस्ट भी तो पे करना है, उसका इंटरेस्ट भी तो पे करना है, इंटरेस्ट भी तो पे करना है। उसके बाद आपको क्या मिलेगा इन रिटर्न? प्रॉफिट मिलेगा सर। तो ये rent, wages, interest and profit जो है ना, इसको तुम सब प्लस कर दो, प्लस कर दो सब एक साथ, तो आपका national income इनकम मेथड से निकल जाएगा। आपका क्या निकलेगा? National income निकलेगा भाई मेरे। किस मेथड से? इनकम मेथड से। अभी पता चला ये इनकम मेथड कैसे होता है, ठीक है। अभी आओ अच्छे से इधर आओ। The four categories of payments are briefly described below. सबसे पहले वेजेस, वेजेस अपने को देना होता है कि नहीं? It is the largest component of the national income. It consists of wages and salaries along with fringe benefits and unemployment insurance. एक चीज समझो, इस वेजेस के डेफिनेशन में ना उन्होंने सैलरी भी इंक्लूड किया है, तो याद रखना एमसीक्यू में ट्रिकी क्वेश्चन सेट कर देंगे। क्या क्वेश्चन सेट करेंगे? ट्रिकी क्वेश्चन, तभी आप लोग मतलब दिमाग चकरा के ना गिर जाओगे। तो वेजेस के अंडर उन्होंने सैलरी को भी इंक्लूड किया इस कैटेगरी में, हर कहीं पे नहीं, सिर्फ इनकम मेथड में अपने वेजेस में हम लोग सैलरीज भी इंक्लूड करने वाले हैं। उसके बाद क्या क्या मिलता है? विद फ्रिंज बेनिफिट्स मिलता है, बहुत सारे बेनिफिट्स जो है, अनएम्प्लॉयमेंट इंश्योरेंस जो है, अनएम्प्लॉयमेंट के वजह से जो इंश्योरेंस देना पड़ता है, अनएम्प्लॉयमेंट के वजह से जो इंश्योरेंस देना पड़ता है, किसको देना पड़ता है सर? लेबर्स को। अनएम्प्लॉयमेंट के वजह से जो इंश्योरेंस मिलता है ना, वो क्या होता है? वो भी वेजेस के अंदर आ जाता है। समझ में आ रहा है? तो वेजेस के अंदर क्या क्या आ रहा है? देखो, सैलरीज आ रहा है, फ्रिंज बेनिफिट्स आ रहा है और अनएम्प्लॉयमेंट इंश्योरेंस आ रहा है। समझ में आ रहा है? वेजेस, तो वेजेस अपन कैलकुलेट करेंगे। रेंट क्या होता है? Income from the property received by household. हाँ जी, जो प्रॉपर्टी आपको देने वाला है ना बंदा, जो बंदा आपको प्रॉपर्टी देने वाला है रेंट में, जहां पे आप बिजनेस कर पाओगे, उनके लिए वो क्या रहेगा? वो रहेगा इनकम। वो क्या रहेगा? इनकम। तो rent are the income from the properly received by household. Interest, बेटा बिजनेस करने के लिए ना, बिजनेस मनी, देखो business money pay to household who have lent the business money. तो जिस घर ने आपको पैसा उधार पे दिया है उसको क्या मिलेगा? इंटरेस्ट मिलेगा ना भाई, है कि नहीं? अभी आओ प्रॉफिट, प्रॉफिट में क्या आता है? दो कैटेगरी के प्रॉफिट होते हैं। Profits are normally divided into two categories, that is profit of incorporated businesses and profit of unincorporated businesses. जैसे कि सोल प्रोप्राइटरशिप खोलो, पार्टनरशिप बोलो एंड प्रोड्यूसर्स कोऑपरेटिव्स बोलो। तो अनइनकॉर्पोरेटेड बिजनेसेस में क्या क्या आता है? प्रोप्राइटरशिप आता है, पार्टनरशिप आता है और प्रोड्यूसर्स कोऑपरेटिव आता है। तो आपको समझ में आ चुका होगा इनकम मेथड कैसे कैलकुलेट किया जाता है। कोई भी दिक्कत है भाई मेरी तो कमेंट सेक्शन में अभी के अभी पूछो, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग जा रहे हैं प्रिकॉशंस फॉर इनकम मेथड। यार हर कोई चीज का प्रिकॉशंस होता है, हर अच्छी चीज के साथ बुरा चीज भी आता है, तो उसको ना हम लोग प्रिकॉशंस अच्छे से देखने वाले हैं, क्योंकि national income कैलकुलेट करने वाले भाई अपने national income मामूली इनकम थोड़ी ना है, इसमें बहुत सारे प्रिकॉशंस भी लगता है, ध्यान से करना पड़ता है। तो क्या क्या चीज आपको ध्यान में रखना है वो अपन पढ़ने वाले। सबसे पहला क्या है देखो, transfer payment such as gift, donation, scholarship, indirect tax should not be included in the estimation of national income. तो जैसे कि गिफ्ट मिले आपको, डोनेशन मिले, स्कॉलरशिप मिले, इनडायरेक्ट टैक्सेस हो, उसको ना आपको नहीं इंक्लूड करना एज इनकम मेथड, ठीक है। इनकम मेथड पे आपको क्या नहीं करना है, हाँ जी हाँ जी, इंक्लूड नहीं करना है। समझ में आ रहा है? Illegal money earned through smuggling and gambling should not be included. भैया अगर आपके पास इलीगल मनी है ना, आपने अर्न किया जैसे कि स्मगलिंग करके, जुआ खेल के, गैम्बलिंग करके, तो वो भी इंक्लूड नहीं होगा इनकम मेथड में। तो windfall gain such as prizes won, lottery etcetera, isn't it? आपको प्राइजेस मिला है या फिर आपको लॉटरी लग गया, बेटा ये थोड़ी ना आपका मतलब रेगुलर बेसिस में इनकम है, ये तो मतलब once in a blue moon होता है कि नहीं। तो ये जो है ना, ये भी अपन को इंक्लूड नहीं करना है इनकम मेथड में। एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन है, वर्ड्स पे जाओ अच्छे से, वर्ड्स पे ध्यान दो वर्ड्स पे। उसके बाद देखो चौथा नंबर क्या बोल रहा है, चौथा नंबर बोल रहा है receipt from the sale of financial assets such as shares, bonds should not be included in measuring national income as they are not related to generation of income in the current year production of goods। ठीक है, तो अपना शेयर जो है, बॉन्ड्स जो है, वो भी अपन लोग क्या नहीं करेंगे, इंक्लूड नहीं करेंगे इनकम मेथड में। समझ में आ चुका है इनकम मेथड क्लियर है, प्रिकॉशंस कौन सा कौन सा प्रिकॉशंस लेना है वो भी क्लियर है। ओके, अभी हम लोग जाएंगे की concepts of national income. ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, की concepts of national income. तो की कंसेप्ट्स में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन सा आता है? जीडीपी आता है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट आता है। तो इसके बारे में हम लोग पढ़ लेंगे, आ जाओ। तो जीडीपी के बारे में ना हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं कि यार जीडीपी क्या है बताओ। हाँ जी हाँ जी हाँ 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 सही, हाँ जी बोलो ना। हाँ जी वो क्या है? It is the total value, total value of what? देखो, total value of goods and services produced पिछले साल, क्या प्रोड्यूस पिछले साल या फिर within the country during a year. ठीक है, इस साल में, एक साल में पकड़ लो 18 से लेके 19 तक जितना भी गुड्स या फिर सर्विस प्रोड्यूस किया गया है ना, उसका वैल्यू, उसका क्वांटिटी नहीं, उसका वैल्यू, समझ में आ रहा है, वो अपना जीडीपी है।
This is calculated market price. हाँ जी, मार्केट प्राइस में ये कैलकुलेट होता है। इसका वैल्यू क्या होगा, इस पर्टिकुलर गुड का वैल्यू क्या होगा, ये मार्केट प्राइस में हम लोग कैलकुलेट करते हैं, है कि नहीं? ये मार्केट प्राइस में अपन कैलकुलेट करते हैं, ये अपन पहले भी देख चुके हैं। And is known as GDP at market price. देखो एक भाई साहब है, इसका नाम बहुत डिफिकल्ट है उच्चारण करना, लेकिन फिर भी हम लोग करेंगे। डर्नबर्ग, क्या है बताओ? Dernberg defines GDP at market price as the market value. वो भाई साहब क्या बोलते हैं, सुनो, जीडीपी का डेफिनेशन उन्होंने भी दिया, उनको भी उंगली करना है। देखो आ जाओ, the market value of the output of final good and the service produced in the domestic territory of a country during an accounting year. तो भाई साहब हमने क्या कुछ अलग ही बोल दिया जो आपको भी मतलब कुछ ना कुछ बोलना था। तो डर्नबर्ग भाई साहब भी एक ही चीज बोले जो हम लोग पहले से बोलते आ रहे हैं। वो वैल्यू किस चीज का होता है? फाइनल गुड का वैल्यू होता है। Value of what? The final good. हमने पहले भी आपको बता चुके हैं कि यार हम जो गुड्स अभी भी बन रहा है, जो प्रोसेस में है, वो हम लोग कैलकुलेट नहीं करते क्योंकि डबल काउंटिंग हो जाएगा। तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, जो फाइनल गुड निकलता है ना उसी को हम लोग काउंट करते हैं, उसी का वैल्यू हम लोग काउंट करते हैं, उसी का कौन सा वैल्यू, प्रोडक्शन वैल्यू या फिर मार्केट वैल्यू, मार्केट वैल्यू हम लोग उसका पकड़ते हैं, है कि नहीं? उसके बाद समझो एक चीज समझो, आपने एक गुड प्रोड्यूस किया, ठीक है, आपने एक गुड प्रोड्यूस किया, देखो इधर आपने एक गुड प्रोड्यूस किया। अभी ये प्रोड्यूस करने के बाद आपके कारखाना में ये पड़ा है गुड, तो इसका वैल्यू पकड़ लो 2000 रुपए, 2000 रुपीज, 2000 रुपीज, ठीक है, 2000 रुपीज इसका वैल्यू है। तो ये गुड जब मार्केट में चला जाएगा ना, ये गुड जब मार्केट में चला जाएगा, एक चीज बताओ, उसका वैल्यू क्या 2000 रुपए ही रहेगा या फिर उसका वैल्यू बढ़ जाएगा, 3000 हो जाएगा? प्रॉफिट में बेचेंगे ना बंदे। तो ये जो मार्केट प्राइस है ना, मार्केट प्राइस है ना, वो हम लोग कैलकुलेट करेंगे फॉर जीडीपी कंसेप्ट। समझ में आ रहा है? For GDP concept, for any concept while you are calculating what? National income, while you are calculating national income, समझ में आ रहा है? तो the three most methods which we will understand here is the same methods which we have understood before, the product method, the income method and expenditure method to calculate GDP. इस मेथड से अपन क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे क्या सर? जीडीपी कैलकुलेट करेंगे। Product method, income method and expenditure method. आ जाओ, प्रोडक्ट मेथड क्या बोलता है देखो। In this method, the value of good and service produced in different industries during the year is added up. ठीक है भाई, this is also known as the value added method to GDP or GDP at factor cost by industry or origin. The following items are included in India in this: agriculture and elite services, mining, manufacturing, construction, electricity, gas and water supply, transport, communication and trade, banking, insurance, real estate and ownership of dwelling and business of services, and public administration and defense and other services. In other words, it is the sum of gross value added.
सर इतना बड़ा मतलब आपने इतना स्पीड में पढ़ा, मेरे दिमाग के ऊपर से गया, तो कोई दिक्कत नहीं ना भाई, मैं फिर से अभी एक्सप्लेन करूंगा आपको हिंदी में। आ जाओ। देखो भाई, पहले ऊपर लाइन में क्या बोला, In this method, the value of all the goods and services produced in different industries during the year is added up. ये एक इंडस्ट्री है, ये एक इंडस्ट्री है, ये एक इंडस्ट्री है, ये एक इंडस्ट्री है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे गुड्स एंड सर्विस है, ठीक है। मैं एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री कहूंगा ना तो बच्चे चिल्लाना मत, sir entertainment industry Salman Khan थोड़ी ना गुड्स प्रोड्यूस करता है। बेटा यहाँ पे सर्विस भी तो है, फिल्म इंडस्ट्री वो लोग सर्विस देते हैं ना। तो पकड़ लो ये एक है फिल्म इंडस्ट्री, एग्जाम्पल दूं मैं या छोड़ो फिल्म इंडस्ट्री का एग्जाम्पल छोड़ो यार, बहुत बंदे अपन को तो फिल्म देखना भी नहीं चाहिए, तो हम लोग एग्जाम्पल भी नहीं लेंगे। आ जाओ, हम लोग क्या करेंगे, दूसरा एग्जाम्पल लेंगे। फॉर एग्जाम्पल एग्रीकल्चर, ठीक है, एग्रीकल्चर। फॉर एग्जाम्पल बैंकिंग, उसके बाद बताओ sir for example real estate, उसके बाद सर और बताओ ना सर कंस्ट्रक्शन, ठीक है। 1 2 3 4, चार एग्जाम्पल मैंने बता दिया आपको कि कौन सा कौन सा एग्जाम्पल ऑफ इंडस्ट्री है। तो भाई साहब सुनो एक चीज, प्रोडक्ट मेथड में हम लोग क्या करने वाले हैं, ये जो एग्रीकल्चर इंडस्ट्री है ना, ये जो बैंकिंग इंडस्ट्री है ना, ये जो रियल एस्टेट इंडस्ट्री है ना, और ये जो अपना कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है, यहाँ का जो गुड्स एंड सर्विस है, उन्होंने पकड़ लो एग्रीकल्चर इंडस्ट्री क्या देगा, गुड्स देगा ना, गुड्स देगा, बैंकिंग इंडस्ट्री सर्विस देगा, है कि नहीं, रियल एस्टेट इंडस्ट्री सर्विस देंगे, है कि नहीं, और कंस्ट्रक्शन भी सर्विस देंगे, है कि नहीं। तो सुनो एक चीज, इनका ये जो सारे इंडस्ट्रीज है ना, इनका हम लोग क्या करने वाले हैं, इनका हम लोग क्या करने वाले हैं, इनका जो गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस्ड है ना, एक साल में उन्होंने एक साल में जितना भी इंडस्ट्रीज है उन्होंने एक साल में वन पर्टिकुलर ईयर में, ठीक है, वन पर्टिकुलर ईयर में उन्होंने जितना भी गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस किया है, फॉर एग्जांपल 2018 से लेके 19 तक उन्होंने जितना भी गुड्स एंड सर्विसेज उन्होंने प्रोड्यूस किया है ना, उसका हम लोग पूरा ऐड करने वाले हैं। उसका हम लोग क्या करने वाले हैं सर, ऐड करने वाले हैं, उसका वैल्यू ऐड करने वाले हैं। उसको ऐड नहीं करेंगे कितना सर्विस दिया, एक सर्विस दिया, दो सर्विस दिया, ऐसा नहीं, उस सर्विस का वैल्यू क्या है, उस सर्विस का वैल्यू क्या है, उस वैल्यू को अपन ऐड करने वाले हैं। तो इसको हम लोग कहते हैं the product method. The product method हम लोग पिछले भी देख चुके हैं, ठीक है, पहले भी देख चुके हैं हम लोग ये प्रोडक्ट मेथड। और इसका अलग नाम क्या है बताओ, value added method. Value added method, sir इसका नाम वैल्यू एडेड मेथड क्यों है सर? वैल्यू एडेड मेथड इसलिए है ना क्योंकि इन सब प्रोडक्शन, इसका जो प्रोडक्शन हो रहा है, गुड्स हो या फिर सर्विस हो, जिस चीज का भी हो, इसका जो वैल्यू है वो हम लोग सब प्लस कर देते हैं बेटा, वो हम लोग सब क्या कर देते हैं, प्लस कर देते हैं, उसको हम लोग कहते हैं the product method. Clear है भाई the product method. अपन हम लोग जाने वाले the income method. Income method में क्या है, The people of a country who produce GDP during a year receive income from their work. Thus, GDP by income method is the sum of all factors like wages, salaries, rent, interest, profit. अभी अभी पढ़ के आए बेटा, अभी पढ़ के आए, ठीक है। उसके बाद compensation, salaries plus compensation of employees, जिस भी प्रकार का उनको कंपेंसेशन मिल रहा है, तो इनकम मेथड ये हो चुका है। अभी आ जाओ लास्ट क्या है, the expenditure method. ये भी हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन फिर भी शैतान बच्चों के लिए जिनको याद नहीं है कि क्या हो सकता है, उनके लिए फिर से दोबारा स्टार्ट करने वाला है। देखो एक्सपेंडिचर मेथड में क्या बताया इन्होंने, this method focuses on goods and services produced within the country during one year. ठीक है बेटा, ये तो सब मेथड में है। एक्स्ट्राऑर्डिनरी क्या है इसमें, GDP by expenditure method includes consumer expenditure on service and durable and non durable goods. कोई भी कंज्यूमर का एक्सपेंडिचर हो रहा है ना, वो जो सर्विस, पकड़ लो मैं हूं, मैंने कोई किसी प्रकार का सर्विस लिया है, ठीक है, किसी भी प्रकार का सर्विस लिया है, मैंने पकड़ लो आज गैस एजेंसी को, एलपीजी गैस एजेंसी को फोन करके बोला बेटा सर जी आप एक काम कीजिए, मेरे घर पे ना एक सिलेंडर जो है वो डिलीवर करवा दीजिए। तो जो बंदा आएगा ना वो मुझको क्या देगा, सर्विस देगा ना, he is giving a service. तो वो जो सर्विस दे रहा है ना उसके लिए मैं क्या उसको चाय पिलाऊंगा और उसको बोलूंगा हाँ जी फिर ठीक है कल आना, ऐसा बोलूंगा, या फिर उसको पैसा देने वाला हूँ, मेरा खर्चा लगने वाला, खर्चा लगेगा ना। तो जो एक्सपेंडिचर हो रहा है ना मेरा on service and durable and non durable goods, जो भी हो गुड्स के अंडर में आता है। देखो सिंपल में ये याद रखो, सर्विस एंड गुड्स, ठीक है, और गुड्स के अंदर ड्यूरेबल हो या फिर नॉन ड्यूरेबल हो, सब आ रहा है इसमें, समझ में आ रहा है। तो गुड्स में ड्यूरेबल नॉन ड्यूरेबल दोनों। तो मुझको जो एक्सपेंडिचर हो रहा है सर्विस के लिए और गुड्स के लिए, वो हम लोग एक्सपेंडिचर मेथड में क्या करेंगे, कैलकुलेट करने वाले, ठीक है, कैलकुलेट करने वाले। Investment in fixed capital such as residential and non residential building, machinery and inventories. तो अपन लोग फिक्स्ड कैपिटल जो है जहां पे हम लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल रेसिडेंशियल बिल्डिंग पर आप लोग घर खरीद रहे हो, नॉन रेसिडेंशियल बिल्डिंग बिजनेस के लिए कोई बिल्डिंग लिया है, मशीनरीज लिया है बिजनेस के लिए, इन्वेंटरीज है, तो उन सब के लिए जो एक्सपेंडिचर लग रहा है ना वो हम लोग प्लस करने वाले हैं। अभी देखो government expenditures on final and service goods and services, on final and good services, government को जो खर्चा लगने वाला है, गवर्नमेंट को जिस प्रकार का खर्चा लगने वाला है for the making out of production of final goods and services, समझ में आ रहा है। Export of goods and services produced by the people of the country, export of goods and services produced by the people of the country, जो भी एक्सपोर्ट्स करने के लिए वो लोग, export of goods and service produced by the people of the country मतलब बताओ फिर। तो आपने पकड़ लो कोई किसी भी प्रकार का आपका गुड है या फिर सर्विस है जो आप एक्सपोर्ट करते हो, उसमें खर्चा लगता है कि नहीं? हाँ जी, वो खर्चा भी जो है ना वो हम लोग एक्सपेंडिचर मेथड में कैलकुलेट करेंगे।
Less imports, export से अपन लोग इंपोर्ट्स लेस कर देंगे, समझ में आ रहा है? एक्सपोर्ट से अपन लोग इंपोर्ट लेस कर देंगे। ये एक्सपेंडिचर मेथड मैंने पहले भी फर्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका हूं मैं, ठीक है। तो उन बच्चों को जो है जो सोच रहे सर आप तो मतलब ये पहले एक्सप्लेन कर चुके हो, हाँ जी पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ। National income कैलकुलेट करने के लिए जो मेथड दरकार है ना, वो जीडीपी कैलकुलेट करने के लिए भी सेम मेथड दरकार है। तो कंफ्यूज मत खा जाना कि सर तो सेम टॉपिक बार बार पढ़ा रहे, ऐसा नहीं है बेटा, ठीक है। तो एक्सपोर्ट से हम लोग क्या करेंगे, इंपोर्ट लेस कर देंगे, ठीक है, इंपोर्ट लेस करेंगे। That part of consumption, investment, government expenditure which is spent on imports is subtracted from GDP. Similarly, any import component such as raw materials which is used in the manufacture of export goods is also excluded. हाँ जी, raw materials भी exclude करते हैं हम लोग। Thus GDP by expenditure method at market price equals to C। देखो C मतलब ये देखो कंज्यूमर, इधर देखो लाल इंक से दिखाता हूं, अच्छे से दिख पाओगे आप लोग। ये देखो C plus I plus G plus X minus M, less import, है कि नहीं? बन गया ना आपका फॉर्मूला फॉर एक्सपेंडिचर मेथड, है कि नहीं? तो ये नेगेटिव भी हो सकता है बेटा और पॉजिटिव भी हो सकता है कि नहीं? नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव, नुकसान भी हो सकता है, घाटा भी हो सकता है और इनकम मतलब प्रॉफिट भी हो सकता है कि नहीं? तो एक्सपेंडिचर मेथड हो जाएगा अपना, तो ये एक्सपेंडिचर मेथड हो जाएगा अपना। तो आज के वीडियो में ये शॉर्ट रखते हैं, यहाँ तक हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग और डीपली जाने वाले हैं। नेक्स्ट वीडियो कब आएगा सर? कल आ जाएगा नेक्स्ट वीडियो, टेंशन मत लो, आराम से करेंगे हम लोग। ज्यादा अगर कॉन्सेप्ट्स घुसेड़ दिए दिमाग में तो क्या हो जाएगा, हैंग खा जाएगा आपका हार्ड डिस्क। तो अपन को थोड़ा थोड़ा पढ़ना है लेकिन अच्छे से पढ़ना है, है कि नहीं? हो गया ये चीज। तो अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो क्यों कर रहे हो पाप? फटाफट जाओ चैनल सब्सक्राइब करो और जो ये फ्री लेक्चर है इसका आनंद उठाओ। और सुनो सुनो मेरी बात, हम लोगों ने टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर दिया टेलीग्राम चैनल पे, ठीक है। टेलीग्राम चैनल पे हम लोगों ने टेस्ट सीरीज जो है वो अपन स्टार्ट कर चुके हैं। तो अगर आपको टेस्ट सीरीज देना है तो टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करना है। सर यूट्यूब पे कब आएगा सर? थोड़े दिन बाद आएगा, थोड़ा टॉपिक खत्म कर ले उसके बाद हम लोग टेस्ट सीरीज जो है यूट्यूब पे भी लाने वाले हैं और ज्यादा मात्रा में। सो सब बच्चे आनंद उठा सकते हैं टेस्ट सीरीज का, ठीक है। थोड़ा टॉपिक्स खत्म हो जाए उसके बाद हम लोग लाएंगे ये टेस्ट सीरीज, ठीक है। तो अभी के लिए thank you so much, bye bye. घर पे रहो, सुरक्षित रहो। Thank you so much everyone and happy learning guys.